सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स मोटोरोला और रियलमी की तरफ से। रियलमी का सिक्स आई जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर मोबाइल है रियलमी का, जो आपको मिलता है तेरह हज़ार में। दूसरी तरफ है मोटोरोला का Moto G9 जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है साढ़े ग्यारह हज़ार का। तो दोनों में सिर्फ पंद्रह सौ का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं तेरह हज़ार में रियलमी के सिक्स आई के साथ क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स दिया गया है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद दिया गया है ये कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। तो टाइप सी केबल का सपोर्ट आपको Realme 6i में मिल जाता है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी हैवी चार्जर है ये। अब दोस्तों इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 20 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर इसके साथ आपको काफ़ी बढ़िया दिया गया है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Realme 6i के साथ तेरह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं। टाइप सी केबल भी है बहुत अच्छी क्वालिटी की और आपको चार्जर भी बहुत अच्छा मिल जाता है। चलिए देखते हैं अगर आप फिर भी पंद्रह सौ रुपये और कम खर्च करते हैं Moto G9 पे तो इसके साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल जिस पर कवर भी आपको पहले से ही लगा हुआ मिलता है। कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। इसके बाद मिल जाती है एक डेटा केबल, इसकी क्वालिटी हल्की है रियलमी की केबल से। बाकी दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो डेटा केबल की क्वालिटी आपको ज़्यादा बेटर मिल जाती है Realme 6i के साथ ही। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में छोटा सा चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी हल्की है रियलमी के चार्जर से। बाकी दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक 20 वाट का फास्ट चार्जर इसके साथ भी आपको बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर तो दोनों के साथ आपको 20 वाट का ही दिया गया है, लेकिन बिल्ड क्वालिटी जो है डेटा केबल की और चार्जर की ज़्यादा बेटर है Realme 6i की। बाकी उसकी कीमत भी पंद्रह सौ ज़्यादा है इस मोबाइल से, तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो Realme 6i में आपको व्हाइट कलर कुछ इस तरीके से मिलता है जिसके अंदर आपको सिल्वर कलर का इफेक्ट दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ ग्रीन टाइप का कलर भी आप देख सकते हैं Moto G9 का काफ़ी अच्छा लग रहा है। दोनों ही मोबाइल्स के बैक पैनल पर आपको लाइट की रिफ्लेक्शन बहुत अच्छी मिल जाती है। तो लुक वाइज तो डिज़ाइन दोनों के ही बहुत अच्छे हैं, लेकिन और भी ज़्यादा बेटर लग रहा है Realme 6i का वाइट कलर। बाकी दोस्तों दोनों मोबाइल्स में काफ़ी बड़ी कमी ये है, ग्लास डिज़ाइन नहीं दिया गया, प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है, तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पर।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो मोटो के जी नाइन में आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Realme 6i में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Realme 6i में काफ़ी अच्छी मिल जाती है। कैमरे के अंदर वैसे तो दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं, लेकिन और भी ज़्यादा अच्छा आपको मिल जाता है Realme 6i कैमरे को लेकर। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है इन दोनों मोबाइल्स में से, तो 6i ज़्यादा बेटर है। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्वालिटी में तो दोनों में कमी लगी मुझे, फिर भी दोस्तों white colour Realme 6i का लुक वाइज मुझे और ज़्यादा पसंद आया। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स में आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है, सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं, लेकिन Moto G9 में काफ़ी बड़ी कमी यह है, इसमें आपको साढ़े ग्यारह हज़ार में I P S H D plus ही डिस्प्ले दी गई है। वहीं दूसरी तरफ Realme 6i के अंदर आपको I P S full H D plus display मिल जाती है, तो इस चीज़ में सिक्स आई ज़्यादा बेटर है। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो Moto G9 में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ Realme 6i में भी आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। यूज़र इंटरफेस के अंदर ज़्यादा बेटर है Moto G9, क्योंकि इसके अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस दिया गया है। Realme 6i के अंदर आपको बहुत सारी एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस मिल जाती हैं जो Moto G9 में नहीं मिलती। यूज़र इंटरफेस के अंदर इन दोनों मोबाइल्स में Moto G9 ही ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा क्लीन यूज़र इंटरफेस इसके अंदर आपको दिया गया है। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूं। अब दोस्तों Moto G9 के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है जो काफ़ी कॉमन हो गया, लेकिन Realme 6i में आपको पंच होल कैमरा मिलता है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर, तो डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है Realme 6i का। बाकी दोस्तों अगर आप कलर्स देखेंगे, ब्राइटनेस देखेंगे तो वो दोनों ही डिस्प्ले के अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई हैं। तो डिस्प्ले डिज़ाइन के अंदर ज़्यादा बेटर है सिक्स आई। इसी के साथ इसके अंदर आपको फुल एच डी प्लस display दी गई है जो ज़्यादा अच्छी खूबी है। और तीसरी अच्छी चीज़ यह है दोस्तों, इसके अंदर आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो जब आप ऊपर नीचे स्क्रॉल करेंगे Realme 6i में तो आपको ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल हर चीज़ में Realme 6i ज़्यादा बेटर है डिस्प्ले को लेकर भी Moto G9 से। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। Moto G9 में ये कमी है, इसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते, लेकिन सिक्स आई के अंदर आप तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक दिया गया है। हेडफोन जैक आपको Realme 6i में नीचे की तरफ ही मिल जाता है, Moto G9 में आपको ऊपर की तरफ दिया गया है। अब दोस्तों Realme 6i के अंदर आपको जो फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है वो पावर के बटन के अंदर ही दिया गया है राइट साइड पर। हालांकि Moto G9 में आपको बैक पैनल पे ही मिल जाता है बीच में। तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स में फ़र्क है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो Moto G9 के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है हेडफोन जैक के साथ। Realme 6i में इस तरफ आपको कुछ नहीं दिया गया, ऊपर की तरफ प्लेन डिज़ाइन है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। चौंसठ जी बी में से आपको Moto G9 के अंदर फ्री मेमोरी दी गई है उनचास जी बी के आसपास।
Realme 6i के अंदर आपको मिल जाती है इक्यावन जी बी के आसपास। तो तकरीबन दो जी बी ज़्यादा है Realme 6i में। लेकिन रेट के हिसाब से देखा जाए तो Moto G9 ही इस चीज़ में ज़्यादा बेटर है, क्योंकि इसकी कीमत भी पंद्रह सौ कम है और रैम और स्टोरेज आपको सिक्स आई के बराबर मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉइड टेन। ये चीज़ दोनों में अच्छी है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो Realme 6i के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार तीन सौ एम एच की। इसके अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है। लेकिन Moto G9 के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इसके अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में ये भी काफ़ी बढ़िया है। फिर भी दोस्तों और ज़्यादा बेटर आपको मिल जाता है Moto G9 रेट के हिसाब से बैटरी के अंदर, क्योंकि इसकी कीमत भी कम है और बैटरी इसके अंदर आपको थोड़ी सी और ज़्यादा अच्छी दी गई है सिक्स आई से। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Moto G9 के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। Realme 6i के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी नाइन्टी टी प्रोसेसर। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। इन दोनों मोबाइल्स के कंपैरिजन में Realme 6i ज़्यादा अच्छा है प्रोसेसर को लेकर। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपको मोटोरोला पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रियलमी पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि कुछ खूबियाँ मोटो में हैं और कुछ खूबियाँ आपको रियलमी में मिल जाती हैं। तो अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन तो ये तो देखिए आपकी पसंद की बात है कि आपको बैक से डिज़ाइन किसका ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मुझे पर्सनली वाइट कलर ज़्यादा अच्छा लगा Realme 6i का। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो आप Realme 6i खरीदिएगा, इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है। और अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले तो भी आप Realme 6i ही खरीदिएगा, इसके अंदर आपको डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी दी गई है। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर तो वो भी आपको ज़्यादा अच्छा मिलता है सिक्स आई के अंदर ही। अच्छे प्रोसेसर के लिए भी आप Realme 6i खरीदिएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी तो आपको कम कीमत में Moto G9 में काफ़ी अच्छी मिल जाती है। अच्छी बैटरी के लिए आप Moto G9 खरीदिएगा। आखिर में दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का यूज़र इंटरफेस तो वो भी आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है Moto G9 के अंदर। अच्छे यूज़र इंटरफेस के लिए, ज़्यादा क्लीन यूज़र इंटरफेस के लिए आप Moto G9 लीजिएगा। अब दोस्तों देखा जाए तो दो खूबियां हैं Moto G9 के अंदर, एक तो अच्छी बैटरी, दूसरा अच्छा यूज़र इंटरफेस। लेकिन Realme 6i में आपको चार चीज़ें बहुत अच्छी मिल जाती हैं। एक तो इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा दिया गया है जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और चौथा इसके जो बॉक्स के कंटेंट्स हैं उनकी क्वालिटी ज़्यादा बेटर है। तो ज़्यादा खूबी आपको मिलती है Realme 6i के अंदर ही, और इसकी कीमत सिर्फ पंद्रह सौ ही ज़्यादा है। ज़्यादा बेटर इन दोनों मोबाइल्स में Realme 6i ही है। मुझे भी पर्सनली यही मोबाइल ज़्यादा पसंद आया इन दोनों मोबाइल्स के अंदर। फिर भी दोस्तों आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।